तो आज बात करेंगे पासपोर्ट के बारे में कि ECR passport को आप कैसे ECNR बनवा सकते हैं, या अगर आप पासपोर्ट बनवाने जा रहे हो, आपके पास दसवीं का सर्टिफिकेट नहीं है, उसको आप ECNR कैसे बनवा सकते हैं। इसलिए कि एक हमारे सब्सक्राइबर हैं जिनका नाम है रुखशांदा खान, और वो पूछते हैं कि Shahjad भाई ज़रा ये बता दीजिए कि मुझे पासपोर्ट बनवाना है, लेकिन मेरे पास दसवीं का सर्टिफिकेट नहीं है, बारहवीं का सर्टिफिकेट नहीं है, यानी यानी कि उनका जो सर्टिफिकेट था वो गुम हो गया है, तो ये पासपोर्ट कैसे बनवाएंगे। तो इस वीडियो में मैं डिटेल्स में समझा दूंगा कि अगर आपके पास ECR passport है तो उसको ECNR में कैसे बनवा सकते हैं बिना दसवीं के सर्टिफिकेट के साथ, और नया पासपोर्ट ECNR कैसे बनवा सकते हैं बिना सर्टिफिकेट के। तो चलिए शुरू करते हैं।
Subscribe करें Shahjad deewana चैनल को, साथ ही इस घंटे को दबाएं ताकि आपको मिल पाए हमारी वीडियो बिना किसी रोक टोक के।
अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार और सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद Shahjad और आप देख रहे हो Shahjad deewana व्लॉग्स। तो ऑलरेडी काफ़ी लोगों ने इस टॉपिक पे कमेंट्स किया था, Shahjad भाई ज़रा ये बता दीजिए कि बिना दसवीं पास किए हम अपना ECR passport को ECNR कैसे बनवा सकते हैं, और नया अगर पासपोर्ट बनवाते हैं बिना दसवीं पास किए तो उसको ECNR कैसे बनवा सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं डिटेल्स में मैं आपको समझाऊंगा कि वो कौन-कौन सा रूल है जिसको आप फॉलो करके अपना ECR passport को ECNR में बदल सकते हो। ठीक है, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि भाई आजकल लाइक्स बहुत कम आ रहे हैं, इसलिए कि हम लोग इक्कीस हज़ार हो गए हैं, यानी अपना जो फैमिली है Shahjad deewana का वो ऑलमोस्ट इक्कीस हज़ार के आसपास हो गया है, लेकिन लाइक का बात किया जाए तो वो दो दिन में सौ के आसपास आता है। तो भाई लाइक का थोड़ा बटन दबाया करो और मुझे भी थोड़ा मोटिवेट किया करो। तो चलते हैं मेन पॉइंट की ओर कि भाई आपको ECR passport को ECNR में क्यों कन्वर्ट करना है या आपको ECNR passport क्यों बनवाना है। तो मैं आपको डिटेल्स में ये चीज़ नहीं बताऊंगा, इसलिए कि ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया हूं, जा करके देख लेना। नहीं तो इस वीडियो में अगर डिटेल्स में मैं समझाऊं ना तो ये वीडियो कम से कम पच्चीस तीस मिनट का होगा, लेकिन थोड़ा सा मैं आपको टिप्स दे देता हूं जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि ECR passport और ECNR passport में क्या फ़र्क होता है। तो देखिए, ECR passport वो है कि अगर आप काम के लिए यानी Jobs के लिए अगर जाते हैं गल्फ़ कंट्री में, ज़्यादातर वही है, अठारह कंट्री है, ठीक है, ज़्यादातर गल्फ़ ही कंट्री है कि अगर आप Jobs के लिए जाते हो गल्फ़ कंट्री में तो ECR passport पे आपको जाने में प्रॉब्लम होगा, उसके लिए आपको एक इमिग्रेशन करवाना पड़ता है, तब जाकर आप जाओगे। और ECNR passport में क्या है कि आप किसी भी कंट्री में जाओ, कुछ भी इमिग्रेशन का झंझट नहीं है, ठीक है। लेकिन मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि ये वीडियो को देख लेने के बाद मैं जो वीडियो बनाया हूँ ECR passport और ECNR passport में क्या फ़र्क है, जा करके देख लेना, तब आपको क्लियर समझ में आ जाएगा।
तो चलते हैं मेन पॉइंट की ओर। और, और मेन पॉइंट है कि भाई अगर आप पासपोर्ट बनवाने जा रहे हो, आपके पास दसवीं का सर्टिफिकेट नहीं है, तो आपका जो पासपोर्ट है वो कैसे ECNR बनेगा। तो देखिए, पासपोर्ट बनवाने के लिए आपको कुछ डॉक्यूमेंट का ज़रूरी पड़ता है। उसमें सबसे इम्पोर्टेंट है आधार कार्ड, ठीक है। उसके बाद मोस्ट इम्पोर्टेंट जो है वो बैंक का पासबुक, उसके साथ आप पैन कार्ड भी लगा सकते हो, ड्राइवरी लाइसेंस भी लगा सकते हो, इस पर भी आपका पासपोर्ट बन जाएगा। लेकिन बनेगा क्या, ECR, ठीक है। ECR passport आपका बन जाएगा, उसमें आपको सर्टिफिकेट के ज़रूरी नहीं पड़ेगा। अगर आप ECNR बनवाना चाहते हैं तो उसके साथ अपना दसवीं का, बारहवीं, यानी जो भी है, जैसे दसवीं से ज़्यादा आप पढ़े लिखे हैं वो अपना सर्टिफिकेट लगा करके ECNR बना सकते हैं। ये रूल सबको मालूम है। अब जो मैं रूल आपको बताने जा रहा हूँ वो बहुत कम लोगों को मालूम है कि इस तरीके से भी अपना पासपोर्ट आप ECNR बनवा सकते हो, ठीक है। जो भी मैं डॉक्यूमेंट आपको बताया, यानी जहाँ आपका दसवीं का मार्कशीट लगता है वहाँ पर आप इसको लगाओगे, उसका नाम है ITR। इसका फुल फॉर्म होता है इनकम टैक्स रिटर्न, यानी कि आप इनकम टैक्स रिटर्न भर रहे हो पिछले एक साल से, तब उसको आप अपने डॉक्यूमेंट में सबमिट करो और उसके आधार पर आपको ECNR passport मिल जाएगा, ठीक है। ये आप जाओगे पासपोर्ट का जो वेबसाइट है वहाँ पर जा कर के डॉक्यूमेंट में चेक कर लेना, ये दिया हुआ है कि ITR से भी आप ECNR passport बना सकते हो, लेकिन वो एक साल पीछे का रहना चाहिए, यानी एक साल से आप ITR भर रहे हो, ठीक है, तभी जा कर के आपका ECNR passport बनेगा। और इसमें एक अच्छी बात यह है कि जैसे आप दसवीं बारहवीं का या जो सर्टिफिकेट लगाते हैं उसको वेरीफाई करने के लिए वो बिहार बोर्ड में भेजते हैं, फिर वो वेरीफाइड होकर आता है, तब जाकर आपका पासपोर्ट बनता है। और ये ITR ऐसा है कि वो ऑनलाइन वहीं पर चेक कर लेंगे तो आपका पासपोर्ट जो है वो जल्दी बन जाएगा, यानी कंपेयर करें वो सर्टिफिकेट से और इसका, तो ये जल्दी आपका बन जाएगा। तो पहला पॉइंट तो आप लोग समझ गए कि ECNR passport बिना दसवीं पास किए कैसे बनेगा, ठीक है। अब चलते हैं दूसरे पॉइंट की ओर कि ECR passport को ECNR कैसे बनवाएं। तो उसका भी एक रूल है। उसका रूल यही है कि अगर आप तीन साल गल्फ में रहे हो तब आपका पासपोर्ट ECR से ECNR बन सकता है। बात करते हैं कि मेरा जो ECR passport था उसको मैं ECNR में कैसे बनवाया था। मेरे पास एक ये डॉक्यूमेंट है, ठीक है। इसको आपको कोर्ट से बनवाना पड़ता है, सौ रुपये का जो स्टाम्प पेपर है वो लेना पड़ता है और ले करके फिर इसको आपको एक वकील से मिलना पड़ता है और वकील से मिल करके ये एक टाइपिंग करवाना पड़ता है, ठीक है, जिसमें आपका फुल डिटेल्स रहता है कि आप कब एंट्री किए हो गल्फ में और कब आए हो, ठीक है। ये पूरा डिटेल्स है, मैं यहाँ दूंगा, आप लोग सही से इसको देखना, फिर आपको समझ में आएगा, ठीक है। इसका जो रूल होता है वो रूल ये है कि आपको एक हज़ार पंचानवे दिन गल्फ कंट्री में रुकना है, यानी वहाँ पर स्टे करना है, उसके बाद ही आपका ECR passport ECNR होगा, यानी कि तीन साल वहाँ रुकने के बाद ही आपका पासपोर्ट जो ECR है वो ECNR होगा। अब देखिए जो डिटेल्स मैं भरवाया हूँ यहाँ पे, तो सबसे पहले लिखा हुआ है पेज नंबर, यानी 19 नंबर पेज पर जब मैं डिपार्चर किया हूँ वो 25 आठ 2010 को मैं यहाँ से सऊदी अरब के लिए गया था, ठीक है। और वहाँ से मैं आया कब, तो वो दिया हुआ है पेज नंबर फाइव पर सात तारीख को, सात तारीख को पहले महीने में 2013 में। ये टोटल जो दिन हुआ वो दो साल चार महीने बारह दिन, ठीक है, ये हो गया। अब दोबारा जो जब मैं फिर यहाँ से फिर मैं सऊदी अरब गया हूँ वो पाँच नंबर पेज पर ही दिया है, दिल्ली से सऊदी अरब के लिए वो दिया है कब, सोलह तारीख को पाँचवें महीने में 2013 में मैं यहाँ से फिर गया हूँ, ठीक है। फिर वहाँ से मैं इंडिया आया हूँ, यानी सऊदी अरब से फिर मैं इंडिया आया हूँ दिल्ली, वो सात तारीख को दसवें महीने में 2015। ये भी हो गया आपका दो साल चार महीने इक्कीस दिन। ये टोटल यहाँ पर मेंशन हो गया है कि चार साल चार साल नौ महीने तेरह दिन। अब ये तो लिखवा देने से नहीं होगा, यानी जैसे आप टाइपिंग करवा दिए, लिखवा दिए, एकदम क्लियर होना चाहिए भाई। बहुत प्रॉब्लम होता है, मेरा भी फंसने वाला था लेकिन सही हो गया। ये एकदम क्लियर होना चाहिए कि उनको समझ में आए। और उससे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि जैसे जो स्टम्पिंग लगा हुआ है, मैं इसका स्क्रीनशॉट करके आपको दूंगा, ठीक है। अगर ये स्टाम्प जो दिया हुआ है, ये देखो आप थोड़ा क्लियर से, अगर ये सही से नहीं नज़र आएगा भाई तब भी आप रिजेक्ट हो सकते हो, यानी तब भी आपका ECNR passport नहीं बनेगा। एक और मैं दिखा रहा हूँ कि ये जो लगा हुआ है देखो ये दिखाई दे रहा है, जैसे एक और मैं दिखा रहा हूँ ये वाला कि इसमें डेट जो है वो नज़र नहीं आ रहा। तो इससे क्या हुआ था कि जितने भी पासपोर्ट अधिकारी है वो बोल रहे थे कि आपने गलत किया है, कुछ चीट किया है, इसलिए कि भाई जब आप एंट्री किए हो उसका स्टम्प क्लियर नहीं है, अब जब आए हो उसका भी नहीं है। तो उन्होंने कहा कि आपके पास और भी कुछ प्रूफ है वो दिखाओ, यानी आपके पास जो बोर्डिंग कार्ड होता है, अगर हम फ्लाइट करते हैं तो वो बोर्डिंग कार्ड देखो, ऐसे तो वो क्या होता है कि हम लोग फेंक देते हैं, काफ़ी लोग जानते हैं कि यार इसका कुछ काम ही नहीं पड़ेगा, लेकिन मैं रखा था, वो मैं रखा था बोर्डिंग कार्ड और उनको दिया कि सर ये देख लीजिए कि ये जो स्टंप लगा हुआ है वो क्लियर नहीं है, लेकिन मेरे पास बोर्डिंग कार्ड है। तो वो देखे, लेकिन फिर भी संतुष्ट नहीं हो रहे थे, पता नहीं क्यों। बोल रहे हैं कि अच्छा ये बताइए कि अगर आप इस डेट के बीच में कभी वहाँ से पैसे इंडिया भेजे हो उसका स्लिप दिखाओ। तो ये कहो मेरे पास मोबाइल में था, तो फिर मैं उनको दिखाया, ठीक है। तो मोबाइल में दिखाने के बाद तब मेरा क्लियर किए कि ठीक है हम आपको अप्रूव करते हैं कि आपका जो ECR passport है वो ECNR हो जाए। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग समझ गए कि आपका जो ECR passport है उसको ECNR कैसे बनवा सकते हैं। और अगर आपको नया पासपोर्ट बनवाना है, ECNR passport बनवाना है, वो भी आप लोग समझ गए कि बिना दसवीं पास किए आप ECNR passport कैसे बनवा सकते हैं। तो भाई वीडियो बनाने में मेहनत तो अच्छा खासा लगता है, आपको भी नज़र आ रहा होगा कि कितना पसीना हो रहा है, ठीक है। कुछ सेटअप उतना खास नहीं है मेरे पास, इसीलिए ये सब प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन Shahjad को फ़र्क नहीं पड़ता। और आप लोगों का इतना ना कमेंट अच्छा खासा आता है यार कि मोटिवेट करते हो कि Shahjad भाई बैकग्राउंड से हमें कुछ लेना देना नहीं है, आपके वीडियो में कुछ नॉइस आए फिर भी हम मैनेज कर लेंगे। तो ये सब कमेंट्स पढ़ के दिल बाग बाग हो जाता है, इसीलिए कंटिन्यू आप लोगों को वीडियो मिल रहा है। हर दो दिन पर एक एक वीडियो बनाकर आप लोगों को दे रहा हूँ। तो वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। और हर बार की तरह कहना चाहूँगा कि सुनो सबकी, करो अपने दिल की। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ। Take care.